Hi friends, welcome back to my channel और मैं हूं shweta singh. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं बिहार में जो छठ पूजा होता है उस टाइम पे जो thekua बनाया जाता है उसकी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो कप गेहूं का आटा, मेजरिंग कप से दो कप है गेहूं का आटा और एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ सौंफ और दो चम्मच के लगभग है कटे हुए बादाम। आप ड्राई फ्रूट्स अपने मन से डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद है। दो चम्मच के लगभग डालूंगी डेसिकेटेड नारियल यानी कि नारियल का बुरादा और उसके बाद एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर। और अब मैं डाल रही हूँ आधा कप के लगभग पिसी हुई शक्कर है और उसके बाद मैं ये दो से तीन चम्मच के लगभग है देसी घी, वो डाल दूँगी। और उसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। मयन घी का दिया है और मयन जैसे हमें मिलाया जाता है, जैसे हम लोग मिलाते हैं बिल्कुल वैसे ही मिलाना है, क्योंकि इसमें जो हर चीज़ की मात्रा है ना उसी से ये बहुत खस्ता बनता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, आटा कितना यूज़ करना है, शक्कर कितना यूज़ करना है, उसी हिसाब से घी लेना है आपको। तो अगर आपकी इन सब चीज़ों की मात्रा परफेक्ट रहेगी तो आपका thekua बहुत ही खस्ता बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सब कुछ अच्छे से मिला लिया है और ये बंध रहा है, इसका मतलब ये मयन हमारा ठीक है। अगर ये ऐसे हाथ से दबाने पे बंधेगा नहीं तो थोड़ा सा आप घी और यूज़ कर लीजिएगा, घी या रिफाइंड ऑयल। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसे हमें गूँथना है। तो अभी मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है। दूध डालने के बाद इसे हमें गूँथना है और बहुत हार्ड डो बनाना है इसका। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के मैं इसे गूँथ रही हूँ और इसे अच्छे से ऐसे ही गूँथना है। और इसका आटा बहुत हार्ड रहता है, सॉफ्ट नहीं रहता है, तो इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा, एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालिएगा, नहीं तो आपका thekua बहुत ज़्यादा खस्ता नहीं बनेगा। तो आप देख सकते हैं कैसे मैं गूँथ रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही इसे गूँथ के तैयार करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी आ, मतलब थोड़ा सा बाइंडिंग इसमें होना स्टार्ट हो गई है। तो बस ऐसे ही इसे हमें अच्छे से मसलना है। और ये आटा लगाने में ना एक कप से एक कप का दूध यूज़ हुआ है, उसमें थोड़ा सा दो चम्मच के लगभग दूध बच गया है, वो मैं आपको दिखाऊंगी कितना बचा है। और नॉर्मल चाय वाली कप से दूध मैंने लिया था और ये आप देख सकते हैं इतना दूध बच गया है। तो ये ये जो आटा मैंने गूँथ के तैयार किया था उसे मैंने एक चॉपिंग बोर्ड पे ले लिया है और इसे मैं अच्छे से मसल रही हूँ। अभी हमें इसमें कुछ लगाना नहीं है, मसल के ही थोड़ा सा सॉफ्ट करना है। और ये आप देख सकते हैं ये आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होता है, इसमें आपको दरारें दिख रही होंगी। तो बस अभी छोटी-छोटी लोइयां इसे हमें बना निकालनी है, जैसे हमें thekua बनाना है उसी आकार का।
उतना बड़ा ही जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं और उसे हाथों से अच्छे से मसल लेना है। और अब मैं आपको बताऊंगी कि बिना सांचे के आप thekua घर पे, घर की ही चीज़ों से कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमने ये लोइयाँ बनानी है, जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही अच्छे से मसल मसल के लोइयाँ बनानी है। तो स्टार्टिंग में मैं छः डिज़ाइन आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो मैंने छः लोइयाँ तैयार कर ली हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं छः लोइयाँ हमारी बनके तैयार है। तो अब मैं बता रही हूँ कि बिना सांचे के भी आप डिज़ाइन कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक फॉक लिया है, कांटा चम्मच, तो उसकी सहायता से इस पे हमें थोड़ा थोड़ा दबा के डिज़ाइन बनाना है। ये आप देख सकते हैं जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसे ही, और ये डिज़ाइन भी बहुत अच्छी बनती है। और ये आप देख सकते हैं एक डिज़ाइन हमारी बन के तैयार हो चुकी है। तो अब हम दूसरी डिज़ाइन बना लेते हैं। अभी कांटा चम्मच जो मैंने लिया था उसे मैंने उल्टा कर दिया है और उल्टा करके ना ये आप देख सकते हैं ऐसे थोड़ा-थोड़ा हमें इसके किनारे पे प्रेस करना है। तो इस तरीके से ये दूसरी डिज़ाइन भी बन जाएगी और ये डिज़ाइन भी बहुत अच्छी लगती है। ये आप देख सकते हैं ये दूसरी डिज़ाइन हमारी तैयार हो चुकी है। तो अब हम बनाते हैं तीसरी डिज़ाइन। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक लोई, उसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे और उसके बाद आप चाहें तो थोड़ा सा ना पत्ती का शेप दे सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने एक टूथपिक लिया है और टूथपिक की हेल्प से हम डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले बीच में मैंने ऐसे डिज़ाइन कर ली है, उसके बाद हम पत्ती जैसे बनाते हैं ना वैसे ही टूथपिक से इसे प्रेस करना है ताकि इस पे पत्ती की डिज़ाइन आ जाए। ये आप देख सकते हैं जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसे ही बनाना है, किसी भी सांचे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको अगर आप बिना सांचे के बनाएंगे तो। ये तीसरी डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी थी। तो यहाँ पे अब हम चौथी डिज़ाइन बना लेते हैं। ये टूथपिक लिया है मैंने, उससे मैं आ, ऐसे प्रेस कर रही हूँ, आप देख सकते हैं ये एक और डिज़ाइन बन के तैयार हो गई। तो अब हम बनाते हैं पांचवी डिज़ाइन। यहाँ पे मैंने लिया है जिससे हम लोग फ्राई करते हैं ना, आ, क्या बोलते हैं हम लोग इसको बोलते हैं पलटा बोलते हैं या फिर जो भी आप लोग बोलते हैं उससे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप लिया है और कप के नीचे साइड का जो पार्ट है ना उसी की डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये आटे की लोई पे मैंने इसे रख के थोड़ा सा प्रेस कर दिया और ये छः डिज़ाइन हमारी बन के तैयार हो चुकी हैं बिना सांचे की और देखने में भी बहुत अच्छी लग रही हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने तेल को अच्छा गरम कर लिया है और जब तेल हमारा काफ़ी अच्छा गरम हो जाएगा तो गैस की हीट को हम लो कर देंगे।
और लो करने के बाद पाँच मिनट ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे thekua फ्राई होने के लिए। और आप देख सकते हैं बारी बारी से हम डाल रहे हैं इसमें। और उसके बाद हीट को लो रखना है, लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। इसमें टाइम तो लगता है, लेकिन ये लो फ्लेम पे काफ़ी अच्छे से फ्राई होता है, तभी ये अंदर से खस्ता बनता है। तो डालने के बाद एक बार इसे पलट देंगे और ये आप देख सकते हैं जैसे मैं पलट रही हूँ। और ये thekua बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि गैस की हीट को हाई नहीं करना है, लो फ्लेम पे ही इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। और ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो बस इसी तरीके से इसे हमें फ्राई करना है। और इस तरीके से आप बनाएंगे, अगर आपका मेजरमेंट सही रहा और आपने इसे लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई किया है तो आपका thekua बहुत ही खस्ता, बहुत ही करारा बनेगा और ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप सफ़र में इसे बना के ले जाना चाहते हैं तो ये ख़राब नहीं होता है। घर पे भी आप इसे बनाइए। ये गेहूं के आटे से भी बनता है, मैदे से भी बनता है और बहुत लोग मैदा या आटा में सूजी भी डाल के बनाते हैं। तो ये आपकी चॉइस है, आपको जैसा पसंद है वैसा बनाइए। मुझे तो ये वाला बहुत पसंद आता है, मेरे बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है, तो मैं ये वाला ज़्यादा बनाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो रहा है और अभी भी मैंने गैस की हीट को लो पे ही रखा है और इसका आप देख सकते हैं कलर भी काफ़ी चेंज हो चुका है, ये अंदर से पूरा पक चुका है। तो अब हम इसे निकालेंगे प्लेट पे और प्लेट पे निकालने के बाद दूसरा भी जो हमने बनाया है वो भी डाल के उसे भी फ्राई करेंगे। इसे बनाते समय थोड़ा सा पेशेंस रखना है कि इसे फ्राई करने में कोई जल्दीबाजी नहीं करनी है, नहीं तो आपकी सारी मेहनत बेकार भी हो सकती है। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो बस ऐसे ही देखिए मैंने सब फ्राई कर लिया और अब मैं दूसरा राउंड इसमें डाल रही हूँ।
तो बस इसी तरह से हम दूसरा राउंड भी फ्राई कर लेंगे। और डिज़ाइन आप अपने पसंद के हिसाब से बना सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें भी मैंने डिज़ाइन बनाई है और इसे भी डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने फर्स्ट बैच में फ्राई किया था। इस टाइम पे भी गैस की हीट बिल्कुल लो है, लो फ्लेम पे इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है।
और ये रेसिपी आप सबके यहाँ बनती होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बिहार में तो ये बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत अच्छा लगता है। प्रसाद के रूप में इसे बनाया जाता है, जो छठ पूजा में प्रसाद बनता है तो मेन इसी का प्रसाद चढ़ाया जाता है। और हम लोग के यहाँ भी आता है प्रसाद, हमने खाया है, बहुत अच्छा लगता है। और ये रेसिपी इसलिए मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि अगर आपको बनाना आता है, बनाते होंगे तो अगर आप कौन से तरीके से बनाते हैं वो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं तो ऐसे बनाती हूँ, सबका अपना अपना तरीका होता है अलग अलग तरीके से बनाने का। तो आज की ये रेसिपी मेरी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे भी निकाल लेंगे एक प्लेट में। और प्लेट में निकालने के बाद अभी इसी तरह से हमें सारे thekua को फ्राई कर लेना है। और ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है फ्राई होके और इस पे जो डिज़ाइन बनी है बहुत ही प्यारी लग रही है, ये आप देख सकते हैं। और बहुत ही खस्ता बन के तैयार होता है, बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप बना के सफ़र में भी ले जा सकते हैं और घर में भी ये सबको बहुत पसंद आता है, बच्चों को भी, बड़ों को। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरे ब्लॉग अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.